नमस्कार, जी कैपिटल में आपका स्वागत है। आज है 17 अगस्त और आप लोगों के लिए एक नई वीडियो। फ्रेंड्स, आज बात करेंगे एनर्जी सेक्टर की जानी मानी कंपनी JSW ENERGY के बारे में और जानेंगे इसके प्राइस मूवमेंट और इसके टारगेट के बारे में। टारगेट को देख करके आप चौंक सकते हैं, इसलिए बने रहिए वीडियो में अंत तक। फ्रेंड्स, सबसे पहले इसके रिटर्न की स्थिति को देख लेते हैं। तो रिटर्न यहाँ पे जब देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि एक दिन में आज इसने अपने निवेशकों को 2.40% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और अगर एक वीक की बात करें तो एक वीक में अपने निवेशकों को इसने 16.52% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। अगर एक महीने की बात करें तो एक महीने पहले जिन्होंने इसमें निवेश किया होगा उनको 28.55% का मुनाफा हुआ है और अगर एक साल पहले किसी ने इसमें निवेश किया होगा तो उसे आज भी लगभग 18% का नुकसान हो रहा है। फ्रेंड्स, अगर इसके पीयर कंपनियों की बात कर लें तो पीयर कंपनियों में एनटीपीसी ने एक साल में अपने निवेशकों का लगभग 19% का नुकसान किया है, अदानी पावर ने लगभग 38% का नुकसान किया है, वहीं सीईएससी लिमिटेड ने लगभग 24.53% का नुकसान किया है। लेकिन रतन इंडिया पावर लिमिटेड ने अपने निवेशकों का 237.49% का मुनाफा कराया है। तो फ्रेंड्स, ये रही इसके पीयर कंपनियों के साथ इसके रिटर्न की तुलना। अब फ्रेंड्स, इसके एक बार कारोबार की स्थिति को एनएसई की वेबसाइट पर देख लें तो यहाँ पर देखते हैं इसके जब ऑर्डर बुक को, तो यहाँ पर पाते हैं कि अभी भी बाइंग क्वांटिटी 11,717 की लगी हुई है, जबकि बाजार बंद हो चुका है। साथ में जो क्वांटिटी ट्रेडेड है वह है लगभग तैंतीस लाख पचपन हजार नौ सौ सात की और इसमें से जो डिलीवरेबल क्वांटिटी है वह है बारह लाख संतानवे हजार सात सौ संतावन की। तो फ्रेंड्स, परसेंटेज ऑफ डिलीवरी जो निकल के आ रही है वह लगभग 39% के आसपास निकल के आ रही है। तो इस प्रकार ओवरऑल जब ऑर्डर बुक को देखते हैं तो इसमें ये देखने में आ रहा है कि आज जिन्होंने भी इसमें निवेश किया है या आजकल जिनका भी इसमें निवेश हो रहा है उन सभी निवेशकों का नजरिया इसके प्रति लॉन्ग टर्म में बुलिश है। फ्रेंड्स, अब इसके टारगेट को जानने से पहले एक बार इसके प्राइस मूवमेंट को अगर प्राइस चार्ट पे देख लें तो यहाँ देखेंगे कि आरएसआई की जो वैल्यू निकल के आ रही है उसकी वैल्यू निकल के आ रही है लगभग 72, जो बता रहा है कि शेयर ओवरबॉट जोन में जा चुका है। और एमएसीडी की स्थिति जो बता रही है वो बता रही है कि इसमें बुलिश क्रॉसओवर बना हुआ है और यह भी प्राइस में इसके मजबूती के संकेत दे रहा है। फ्रेंड्स, अब इसके कैंडल की बात करें तो कैंडल की जो मूवमेंट है वह बता रही है कि इसमें मुनाफा वसूली का प्रेशर बना हुआ है। फ्रेंड्स, अगर इसके प्राइस की मूवमेंट की एक और चीज़ों को देखें तो यह अपने 50 दिनों, 100 दिनों और 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रहा है। पिछला ट्रेडिंग सेशन जो था उसमें इसने अपनी क्लोजिंग अपने 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर दिया था और आज की प्राइस जो लेवल है वो कल की प्राइस लेवल से तो आज जो इसका हायर लेवल है वो कम ही रहा है, लेकिन इसकी क्लोजिंग कल की प्राइस से अधिक की रही है। तो फ्रेंड्स ओवरऑल जो इसमें सीन बन रहा है निवेशकों के लिए, उसमें नए निवेशक तो सबसे पहले इसमें वेट करें क्योंकि इसकी प्राइस काफ़ी दौड़ चुकी है हाल फिलहाल में और इसके जैसे ओवरबॉट जोन में होने का भी आरएसआई का सिग्नल आ रहा है, तो आपको वेट करना चाहिए इसके प्राइसेस को थोड़ा कूल होने के लिए। और फ्रेंड्स मैंने इस पर एक वीडियो बनाया था 24 मई को, जब इसकी प्राइसेस लगभग उनचालीस रुपये के आसपास थी। आप वीडियो को जब देखेंगे जी कैपिटल चैनल पे जब आप यूट्यूब पे आएंगे और सर्च करेंगे JSW ENERGY तो आपको वीडियो मिल जाएगा। तो उस वीडियो को जब आप देखेंगे तो उस समय भी हमने आपको बताया था कि इसमें अपसाइड बहुत अच्छी आपके लिए अपॉर्चुनिटी है और जिन लोगों ने भी उस वीडियो को देख करके अपना रिसर्च करके इसमें निवेश किया होगा, निश्चित रूप से आज वो करीब करीब अपने 70 से 80 परसेंट के मुनाफे पे खड़े हैं। तो फ्रेंड्स आज भी इसकी जो क्लोजिंग प्राइस थी वो संतावन रुपये तीस पैसे या चालीस पैसे की थी, तो आप देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त मुनाफा इसमें हुआ है। तो फ्रेंड्स इसमें 7 अगस्त से लेकर के अभी तक जो इसमें ज़बरदस्त एक रैली दिखी है, तो इस अपसाइड रैली के बाद मुनाफा वसूली का होना तो एक बार लाजमी है ही। तो फ्रेंड्स आप इसमें एक बार जैसे प्राइस कूल होता है उसका इंतज़ार करें और तभी इसमें कोई नया निवेश करें। और जो पुराने निवेशक हैं जिन्होंने पहले निवेश कर रखा है, जिनका अच्छा मुनाफा हो रखा है, उनको अपने 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर अपनी स्टॉप लॉस को रखनी चाहिए ताकि उनका मुनाफा और पूंजी दोनों प्रोटेक्ट हो सके। अब फ्रेंड्स आते हैं इसके प्राइस टारगेट के ऊपर। तो प्राइस टारगेट के ऊपर अलग-अलग रेटिंग एजेंसियों ने क्या बताया है उसको एक बार यहाँ देखते हैं। तो यहाँ सबसे पहले देखते हैं कि मनी कंट्रोल के ऊपर जो छपा हुआ है buy JSW energy target of rupees 58 MK Global Financial. MK Global Financial is bullish on JSW Energy, has recommended buy rating on the stock with a target price of rupees 58 in its research report dated जुलाई 31। तो फ्रेंड्स 31 जुलाई की एक जो रिपोर्ट आई थी उसमें बताया गया था कि ये अपने 58 रुपीस के टारगेट को अचीव कर सकता है और फ्रेंड्स आपने देखा कि ऑलरेडी ये इस टारगेट को अचीव कर चुका है। फ्रेंड्स अगर बात करें मोतीलाल ओसवाल की तो यहाँ देखेंगे कि buy JSW energy target of rupees 65 Motilal Oswal. Motilal Oswal is bullish on JSW energy recommended buy rating on the stock with a target price of rupees 65 in its research report dated August first 2020। तो 1 अगस्त की जो रिपोर्ट आई थी मोतीलाल ओसवाल की, उसमें ये 65 रुपीस का टारगेट बता रहे हैं और फ्रेंड्स ये लगभग अपने 65 के टारगेट के आसपास पहुंच चुका है। तो इस प्रकार से ये दो रेटिंग एजेंसियों ने अपनी रेटिंग एजेंसी इसकी रेटिंग बाई की दी है और टारगेट भी अपना 58 और 65 का बताया है। फ्रेंड्स, अगर हम इसमें टिकर टेप की बात करें और टिकर टेप की ओर से दिए गए टारगेट की बात करें तो यहाँ पर जो दे रहा है वहाँ ये दे रहा है कि current price is less than the intrinsic value, मतलब आपको इसके इंट्रिंसिक वैल्यू से कम पर ये सौदा मिल रहा है। और जो 15 एनालिस्ट ने इसमें एनालिसिस किया है उसमें 93% का कहना है कि आप इसे बाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब इसकी फोरकास्टिंग को देख लें और इसके टिकर टेप के द्वारा दिए गए टारगेट को देख लें तो यहाँ दे रहा है कि आज की जो क्लोजिंग प्राइस है हमारा सत्तावन रुपये चालीस पैसे का, तो ये निवेश हमारा हो सकता है कि आगे एक साल के बाद लगभग 12.89% का डिग्रोथ कर जाए और हमारे पैसे की वैल्यू मात्र पचास रुपये बचे। और यह भी हो सकता है कि आज का किया गया हमारा निवेश 9.76% का पॉजिटिव रिटर्न दे जाए और वैसी परिस्थिति में हमारा जो निवेश का वैल्यू है वो लगभग 63 का हो जाए। और तीसरी परिस्थिति जो बताई जा रही है वो यह बताई जा रही है कि हो सकता है कि हमें 30.66 लगभग 31% का पॉजिटिव रिटर्न मिले और वैसी परिस्थिति में हमारा सत्तावन रुपये चालीस पैसे का जो निवेश है वो पचहत्तर रुपये का हो जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो टिकर टेप की रिसर्च टीम का कहना है या मोतीलाल ओसवाल का कहना है या एकमे ग्लोबल का कहना है, तो इन सारे का लबो लुआबे निकल के आ रहा है और सारे का एक मीडियन निकल के आ रहा है कि इसमें सत्तर रुपये के आसपास अभी भी अपसाइड जा सकता है ये। तो फ्रेंड्स, इस परिस्थिति में अगर हम इसमें निवेश करते हैं तो हमें नुकसान की परिस्थिति कम दिख रही है और मुनाफा की परिस्थिति अधिक दिख रही है। तो फ्रेंड्स, ये रही इसके रिस्क रिवार्ड की रेशियो। फिर भी मेरे बताए गए इस इंफॉर्मेशन को एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन मानते हुए खुद आप अपनी एक रिसर्च करें, खुद आप अपनी एक स्टडी करें और उस रिसर्च और उस स्टडी के आधार पर ही इसमें कोई निवेश करें। और फ्रेंड्स, वीडियो अगर मेरी पसंद आई हो तो कमेंट्स करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।